हेलो बच्चों, welcome to Doubtnut. स्वागत है आप सबका Doubtnut की social science की क्लासेस में। मैं हूं अनुष्या, आपकी social science teacher. And कैसे हैं सारे class 10th के बच्चे? मुझे सुनने में आया कि थोड़ी सी टेंशन है आप बच्चों को क्योंकि टर्म 2 स्टार्ट हो चुका है आपका, सो बोर्ड एग्जाम की तैयारी चल रही है, पर टेंशन मत लो, टर्म 2 की भी तैयारी हम लोग बहुत बढ़िया तरीके से करने वाले हैं। तो social science आप लोग मेरे साथ कवर करोगे और मुझे पता है कि आप बच्चों को हिस्ट्री से थोड़ा एक्स्ट्रा डर लगता है, तो शुरुआत हम लोग हिस्ट्री से ही करेंगे। आज जो हम चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, चैप्टर का नाम है nationalism in india. एंड ये चैप्टर बेटा आप लोग बहुत ज्यादा, एंजॉय करने वाले हो और इसका कारण ये है क्योंकि अभी तक आप लोग बाकी कंट्रीज की हिस्ट्री को कवर करते हुए आए हो। क्लास 9th में भी हमने फ्रेंच, रशिया, इन सारे कंट्री के रेवोल्यूशन को कवर करा, फ्रेंच रेवोल्यूशन, रशियन रेवोल्यूशन, और टर्म 1 में भी बाकी कंट्रीज के बारे में पढ़ा। पर इस चैप्टर में आपका इंटरेस्ट थोड़ा ज्यादा बनेगा क्योंकि ये तो अपने ही भारत की कहानी है, ठीक है। तो बहुत ही फन, बहुत ही इजी, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से हम इस चैप्टर को कवर करने वाले हैं। Okay, so nationalism in India जल्दी से समझ लेते हैं कि आज के क्लास में लेक्चर 1 में हम लोग किन टॉपिक्स को कवर करेंगे। हम लोग कवर करेंगे नेशनलिज्म, ठीक है, नेशनलिज्म शब्द का क्या मतलब है, इंडिया के कंटेक्स्ट में नेशनलिज्म क्यों जरूरी है, ये हम समझेंगे। Next first world war, first world war की थोड़ी बहुत हम लोग कहानी समझेंगे। साथ ही साथ Khilafat movement and non cooperation movement, इस टॉपिक को भी हम आज के क्लास में कवर करेंगे। सो, ये हमारा टारगेट है, आज के क्लास के एंड तक ये सारे टॉपिक्स आप बच्चों को एकदम क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। पर आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। सो, काफी तो बच्चे जानते हैं मुझे, अगर आप नहीं जानते कोई बात नहीं। मेरा नाम है अनुष्या और social science के सारे सब्जेक्ट्स आप लोग मेरे साथ कवर करोगे। So geography, economics, civics, history, ये चारों सब्जेक्ट्स आप लोग मेरे साथ कवर करोगे। फिलहाल हम लोग हिस्ट्री से शुरुआत कर रहे हैं। चलो, तो इंट्रोडक्शंस हो गए, अब हम स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। तो सबसे पहले नेशनलिज्म टर्म को थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करते हैं। तो आज के डेट में तो हमें पता है कि अलग-अलग कंट्रीज होती हैं, जैसे इंडिया एक कंट्री है, पाकिस्तान एक कंट्री है, चाइना, श्रीलंका, ये सारी एक कंट्रीज हैं। पर बहुत टाइम पहले, आजादी मिलने से भी बहुत टाइम पहले कंट्री या फिर नेशन का कॉन्सेप्ट मिसिंग था। उस टाइम पे क्या होते थे, उस टाइम पे राज्य हुआ करते थे, ठीक है, राज्य समझते हो, किंगडम, मतलब एक राजा है और उन राजा के पास एक राज्य होता था, एक किंगडम होता था, उस किंगडम को वो राजा संभालते थे। तो इस राज्य में जितने भी लोग हैं बेटा, उनकी लॉयल्टी इंडिया या भारत की तरफ नहीं है, उनकी लॉयल्टी अपने राजा के लिए है, क्योंकि उस टाइम पे इंडिया भारत ये सब कुछ नहीं था, राजा हुआ करते थे, राजा अपने एरिया को संभालते थे। और राजा भी पता है बदलते रहते थे। आज मान लो कोई भी एक राजा है, कल को किसी दूसरे राजा ने अटैक कर दिया इस राजा के राज्य के ऊपर और वो दूसरे राजा कब्जा करने लग गए, रूल करने लग गए। तो ऐसे में लोगों की कोई लॉयल्टी नहीं थी ज्यादा। आज के डेट में तो जैसे हम सब लोगों की एक लॉयल्टी है कि हम सारे इंडियंस हैं, हम सारे कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करते हैं, है ना, तो वो लॉयल्टी, वो यूनिटी उस टाइम पे मिसिंग थी। नेशनलिज्म वर्ड का मतलब क्या होता है? अपने कंट्री के लिए एक प्यार, एक डिवोशन, एक डेडिकेशन रखना कि हाँ हम लोग इंडियंस हैं, इंडिया के लिए कुछ करना है, ठीक है। पर ये फीलिंग उस टाइम पे मिसिंग थी क्योंकि नेशन का कॉन्सेप्ट ही नहीं था, ठीक है, कंट्री का कॉन्सेप्ट ही नहीं था। धीरे धीरे वो कॉन्सेप्ट बना, धीरे धीरे हमने नए सिंबल्स को यूज करा, जैसे कि हमने फ्लैग बनाया इंडिया का, धीरे धीरे हमने नए नए सॉन्ग्स को यूज करना स्टार्ट करा, हमने इंडिया के लिए अलग अलग पोएम्स लिखे, हमने नेशनल एंथम बनाया। तो धीरे धीरे सिंबल्स, सॉन्ग, इन सब चीजों के हेल्प के थ्रू हमने इंडिया में नेशनलिज्म को बढ़ाया, ठीक है। तो इतना इजी नहीं था ये जैसा आपको लग रहा है सुनने में कि हाँ गाना लिख दिया और अचानक से नेशनलिज्म आ गया। नेशनलिज्म की फीलिंग इंडिया में धीरे धीरे इमर्ज हुई, ठीक है। और कैसे इमर्ज हुई? ब्रिटिशर्स के वजह से इमर्ज हुई। तो इस पॉइंट को आप लोग थोड़ा अच्छे से समझना। उस टाइम पे क्या चल रहा था? कॉलोनियलिज्म चल रहा था। कॉलोनियलिज्म समझते हो? जब एक कंट्री दूसरे कंट्री के ऊपर अटैक करे और उस कंट्री के ऊपर कब्जा कर ले, है ना। तो ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर कॉलोनियलिज्म कर रखा था, ब्रिटिशर्स ने हमारे इंडिया के ऊपर कब्जा कर रखा था। तो उस टाइम पे कॉलोनियलिज्म के वजह से हम लोगों के अंदर यूनिटी आ जाती है। इससे पहले क्या था? फार्मर्स अलग थे, ठीक है, लेबर्स अलग थे, जो बिजनेसमैन थे वो अलग थे, जो रॉयल फैमिली के लोग थे वो अलग थे। इन चारों लोगों का आपस में कोई लेना देना नहीं था, अलग अलग कम्युनिटीज का आपस में कोई लेना देना नहीं था। पर ब्रिटिशर्स के आने के वजह से क्या हो गया, इन चारों अलग अलग कम्युनिटीज को रियलाइज हुआ कि फिलहाल हमारे पास एक प्रॉब्लम है कि ब्रिटिशर्स से हम सब परेशान हैं। तो अगर हम सभी ब्रिटिशर्स से परेशान हैं तो क्यों ना हम लोग साथ में मिलके ब्रिटिशर्स से लड़ें, ठीक है। जैसे इंग्लिश में कहा जाता है the enemy of my enemy is my friend. ठीक है, अगर मेरा कोई दुश्मन है और कोई और भी उसी इंसान को दुश्मन मानता है तो वो कोई और इंसान मेरा दोस्त हो जाएगा, ऐसे कहा जाता है। तो कुछ वही कॉन्सेप्ट है यहाँ पे कि हम सब लोगों को अचानक से रियलाइज हुआ कि अरे हम सारे ही अगर ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ रहे हैं, हम सब ही अगर ब्रिटिशर्स से परेशान हैं, तो क्यों ना हम साथ में मिलके ब्रिटिशर्स को संभालने, ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ाई स्टार्ट करें। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में कॉलोनियलिज्म के वजह से हम देखते हैं कि इंडिया में एक यूनिटी, एक एकता का कॉन्सेप्ट धीरे-धीरे बनने लगता है। इसी दौरान कांग्रेस के लोग, है ना, उस टाइम पे कांग्रेस ही थी बेटा, ठीक है, जो मेन पॉलिटिकल पार्टी थी वो कांग्रेस ही थी, बाकी पार्टीज धीरे-धीरे बनने लगी थी, मेन कांग्रेस थी। सो, इसी दौरान जो कांग्रेस पार्टी है, और साथ ही साथ हम अपने गांधी जी के बारे में भी बहुत कुछ पढ़ेंगे इस चैप्टर में। सो, कांग्रेस के लोग गांधी जी के गाइडेंस के अंदर कोशिश करते हैं कि कैसे हम इन सारे लोगों को यूनाइट करें इंडिया में। ठीक है, कांग्रेस को और गांधी जी को समझ आ जाता है कि ब्रिटिशर्स को भगाने के लिए इंडिया में सबको यूनाइट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसी दौरान कांग्रेस और गांधी जी जो थे वो बहुत ज्यादा कोशिश करते हैं इंडिया को यूनाइट करके ब्रिटिशर्स के खिलाफ वॉइस रेस करने के लिए। पर अगेन सुनने में बहुत आसान सा लग रहा है, ये करना इंडिया में मुश्किल था। तो उसी जर्नी को भी हम समझेंगे कि कैसे कांग्रेस, गांधी जी, हमारे सारे नेशनल लीडर्स ने अलग-अलग मूवमेंट्स करे और इंडिया में यूनिटी को, नेशनलिज्म को बढ़ाने की कोशिश करी। तो ये एक इमेज है बेटा, आ, वैसे तो उस टाइम की इमेजेस सारी ब्लैक एंड वाइट है, तो आ, हो सकता है आपको क्लियरली समझ ना आ रहा हो, तो मैं आपको बता देती हूँ इसमें हो क्या रहा है। ये जो आपको दिख रहा है ना इस इमेज में, बहुत सारे लोग, ठीक है, स्ट्राइक करते हुए जा रहे हैं। ठीक है, तो रास्ता है और वो पूरा रास्ता भर रखा है, क्योंकि यहाँ पे ये सारे जो आपको दिख रहे हैं ना, ये लोग हैं, लोग साथ में मार्च करते हुए जा रहे हैं। तो उस टाइम पे ये एक बहुत ही कॉमन चीज थी, जब भी लोगों को कुछ पसंद नहीं आता था, जब भी ब्रिटिशर्स कुछ ऐसा करते थे जिससे लोग परेशान थे, तो लोग क्या करते थे, मास प्रोटेस्ट करते थे, मास स्ट्राइक्स किया करते थे। तो ये वही हमको इस इमेज में दिख रहा है कि लोग मास स्ट्राइक कर रहे हैं। ठीक है, नेशनल मूवमेंट के दौरान ये बहुत ही कॉमन बात थी। तो अब हमने बेसिक इंट्रोडक्शन समझ लिया है कि नेशनलिज्म इंडिया के कंटेक्स्ट में नेशनलिज्म का क्या मतलब है। अब हम आगे बढ़ते हैं और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में थोड़ा बहुत समझते हैं।
ठीक है, सो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की डेट क्या थी? पहले तो 1914 से लेके 1918 फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की डेट थी। ठीक है, इन ईयर्स में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था। पर अब आप सोच रहे होंगे कि मैम फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में तो इंडिया का कुछ लेना देना ही नहीं था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो भी कंट्रीज थी वो तो यूरोप में थी, यूरोप में उनकी लड़ाई चल रही थी, इंडिया ने तो कुछ किया ही नहीं। तो हम इंडिया के चैप्टर में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं? तो ये मैं आपका डाउट क्लियर कर देती हूँ। देखो, ऐसे तो इसे वर्ल्ड वॉर क्यों कहा जाता है? हमें पता है कि कुछ टीम्स थी अलाइड, एक्सिस, ठीक है, सेंट्रल पावर्स, ये लोग आपस में लड़ रहे थे। पर इसे वर्ल्ड वॉर कहने की क्या जरूरत है जब कुछ कंट्रीज ही लड़ रही थी? ऐसा थोड़ी है कि वर्ल्ड की सारी कंट्रीज लड़ रही थी, कुछ कंट्रीज आपस में लड़ रही थी। तो वर्ल्ड वॉर क्यों कहते हैं हम इसे? वर्ल्ड वॉर इसीलिए कहा जाता है क्योंकि लड़ तो कुछ कंट्रीज रही थी, पर उसका इम्पैक्ट, ठीक है, उन, उन लोगों के लड़ने का इम्पैक्ट पूरे वर्ल्ड में फैल रहा था। जैसे फॉर एग्जाम्पल इंडिया ने डायरेक्टली पार्टिसिपेट नहीं करा वॉर में, इंडिया का कोई लेना देना भी नहीं था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से, पर ब्रिटिशर्स का तो था। ब्रिटिशर्स तो लड़ाई कर रहे थे और उस दौरान हम लोग ब्रिटिशर्स के अंडर थे, ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर कब्जा कर रखा था। तो अगर ब्रिटिशर्स का वॉर से कोई लेना देना था तो मतलब हम लोग भी इनडायरेक्टली वॉर में फंस गए। ठीक है, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर इसीलिए इंडिया के साथ रिलेटेड है क्योंकि ब्रिटिशर्स फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पार्ट लेते हैं और उस टाइम पे हम लोग, इंडिया के लोग, ब्रिटिशर्स के अंडर थे, ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर कब्जा कर रखा था। ठीक है, तो अब जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म होता है तो बहुत सारी अलग-अलग प्रॉब्लम्स इंडिया में स्टार्ट होने लग जाती हैं। ठीक है, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर इस तरीके से इंडिया के साथ कनेक्टेड है और 1919 जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर फिनिश होता है उस टाइम पे हम अलग-अलग प्रॉब्लम्स इंडिया में देखते हैं। ऐसा क्यों, इस चीज को थोड़ा डिस्कस करते हैं। तो अभी हम डिस्कस करेंगे कि इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिचुएशंस कैसे बदलने लगती है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के वजह से। देखो, जब भी वॉर होता है इतना हमें पता है कि खर्चा बहुत ज्यादा होता है, है ना। वॉर में अगर दो कंट्रीज आपस में लड़ रही हैं तो खर्चा बहुत ज्यादा होगा क्योंकि सोल्जर्स पार्ट ले रहे हैं, सोल्जर्स को सैलरी देनी है। इसके अलावा प्रॉपर्टी का बहुत ज्यादा डैमेज होगा, उस डैमेज को ठीक करना है। साथ ही साथ आ, जो हम लोग वेपन्स यूज करते हैं उन वेपन्स को खरीदने में भी बहुत ज्यादा खर्चा होगा। तो ब्रिटिशर्स का ना अचानक से खर्चा बढ़ जाता है वॉर की वजह से, क्योंकि वो लोग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कर रहे थे, अचानक से उनका खर्चा बढ़ जाता है। अब अगर उनका खर्चा बढ़ गया तो वो क्या करेंगे, उनको कहीं से पैसे लेने पड़ेंगे तभी वो अपने खर्चे को संभाल पाएँगे। तो वो दिमाग लगाते हैं कि हमने इंडिया के ऊपर तो कब्जा कर ही रखा है, इंडिया से पैसे उठाने की कोशिश करते हैं। इंडिया में पैसे कैसे कमाने की कोशिश करते हैं, ये, ये लोग लगा देते हैं हमारे ऊपर टैक्स।
ठीक है। सो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान क्योंकि खर्चा बहुत ज्यादा हो रहा था, हमारे ऊपर, इंडिया के ऊपर टैक्स बढ़ जाता, ठीक है। इसी दौरान इनकम टैक्स का भी कॉन्सेप्ट, इनकम टैक्स पता है जो हमारी सैलरी होती है, जो हमारी इनकम होती है, उसके ऊपर से टैक्स लिया जाता है। सो इनकम टैक्स का भी कॉन्सेप्ट इसी दौरान इंट्रोड्यूस किया गया था। कस्टम ड्यूटीज का कॉन्सेप्ट पहले से ही था, कस्टम ड्यूटीज को इस दौरान इंक्रीज कर देते हैं। कस्टम ड्यूटी मतलब आ, अगर आप कहीं से इंपोर्ट कर रहे हो, एक्सपोर्ट कर रहे हो, अगर आप कोई सामान दूसरे कंट्री को भेज रहे हो या फिर उनसे ले रहे हो, तो उस सामान के ऊपर एक टैक्स लगता है, उसे कस्टम ड्यूटी कहते हैं। तो ये सारी चीजें उस टाइम पे बढ़ने लग जाती हैं। इन शॉर्ट इस पॉइंट का मतलब है कि टैक्स बढ़ जाता है क्योंकि ब्रिटिशर्स को अपना खर्चा संभालना था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान, ठीक है। सो ये जो आपको यहाँ पे इमेज दिख रही है ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की ही है। Again black and white image है, उस टाइम की सारी इमेजेस ऐसी हैं ब्लैक एंड व्हाइट सी, पर हाँ ये एक वॉर सीन है, आपको दिख रहा होगा सोल्जर्स वेपन्स वगैरह लेके तैयार बैठे हैं लड़ाई में पार्ट लेने के लिए। चलो, तो एक प्रॉब्लम हमने देखी कि उस दौरान टैक्स को इंक्रीज कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्या होता है, अब अगर टैक्स बढ़ जाएगा तो क्या होगा, हमारे जो आम लोग हैं उनको बहुत ज्यादा परेशानी होगी, है ना। ऑब्वियस सी बात है, टैक्स अगर इंडिया में आज भी बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो सोचो कितने लोगों को दिक्कत होगी। उस टाइम पे तो इंडिया में और भी गरीबी ज्यादा थी, तो इंडिया में जो कॉमन लोग हैं वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाते हैं कि ऐसे कैसे हमारे कंट्री में टैक्स बढ़ाया जा रहा है। इसी दौरान पता और क्या होता था, अगर वॉर चल रहा है तो ब्रिटिशर्स को जरूरत पड़ेगी सोल्जर्स की, है ना, वॉर का टाइम है, उन्हें ज्यादा से ज्यादा आर्मी में लोगों की जरूरत पड़ेगी। तो ब्रिटिशर्स पता है क्या करते थे, हमारे कंट्री के गाँव में आते थे, विलेजेस में आते थे, इधर उधर देखते थे, उनको जो भी, जिनको भी देख के लगता था कि हाँ ये इंसान थोड़ा स्ट्रांग है, टॉल है, उसको जबरदस्ती उठा के अपने आर्मी में डाल देते थे। तो उस दौरान हमारे विलेजेस में फोर्स्ड रिक्रूटमेंट चलता था। फोर्स्ड रिक्रूटमेंट मतलब जबरदस्ती किसी को काम पे डाल दिया, जबरदस्ती किसी को उठा के वो लोग आर्मी में डाल देते थे। तो इन सारे रीजंस के वजह से हम लोग, हमारी जो आम जनता है वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है कि वॉर आपकी टेंशन है, हमें क्यों ये सब सहना पड़ रहा है। देन 1918 से लेके 1919, 1920 से लेके 1921, ये दोनों जो टाइम पीरियड हैं ये इंडिया के लिए बहुत ही बुरे टाइम पीरियड थे, ठीक है, एग्रीकल्चर के कंटेक्स्ट में भी। इस दौरान हम देखते हैं कि क्रॉप फेलियर, बढ़ने लगता है। क्रॉप फेलियर मतलब एग्रीकल्चर अच्छे से नहीं हो रहा होता तो खेती अच्छे से नहीं हो पा रही होती तो लोगों को फूड ग्रेन्स नहीं मिल रहे। तो ऑब्वियस सी बात है फार्मिंग अच्छे से नहीं होगी तो क्या होगा, लोगों को खाना नहीं मिलेगा, तो खाने की कमी पड़ जाती है, फूड सप्लाईज की शॉर्टेज पड़ जाती है। अब प्रॉब्लम यहीं पे खत्म नहीं होती, और क्या होता है इस टाइम पे हमारे इंडिया में, इन्फ्लुएंजा, ये एक फ्लू का नाम है, ठीक है, वायरस से एक फ्लू होता है, आ, उसका नाम है इन्फ्लुएंजा, एपिडेमिक स्टार्ट हो जाता है। एपिडेमिक समझते हो आप लोग, जैसे कोविड को पैंडेमिक कहा जाता है, तो पैंडेमिक का थोड़ा छोटा वर्जन होता है एपिडेमिक। जब बहुत सारे लोगों को आ, एक टाइप की डिजीज होने लगे तो हम उसे एपिडेमिक कहते हैं। जब एपिडेमिक बहुत सारे कंट्रीज में फैल जाए तो हम उसे पैंडेमिक कहते हैं। तो उस दौरान इंडिया में इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक हो जाता है। इंडिया में ही काफी सारे लोग इन्फ्लुएंजा की वजह से मरने लग जाते हैं, ठीक है। तो हम लोग एक सेंसस कराते हैं, एक इधर उधर थोड़ा रिसर्च करते हैं और पॉपुलेशन का आइडिया लगाते हैं, और हमें पता लगता है कि 12 टू 13 मिलियन पीपल, 12 से 13 मिलियन पीपल के बीच में लोगों की डेथ हो जाती है इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक के वजह से और स्टारवेशन के वजह से। तो भूख के वजह से फेमिन हो जाता है। फेमिन समझते हो आप लोग, जब बहुत सारे लोगों की भूख के वजह से डेथ हो जाए तो हम उसे फेमिन कहते हैं, और एपिडेमिक इन्फ्लुएंजा के वजह से चल रहा था तो एपिडेमिक के वजह से भी बहुत सारे लोगों की डेथ हो जाती है। तो क्या ओवरऑल माहौल क्या चल रहा है इंडिया में, टैक्स बढ़ा दिया है, जबरदस्ती लोगों को आर्मी में डाल रहे हैं, लोगों के पास खाना नहीं है और डिजीजेस की वजह से लोगों की डेथ हो रही है इंडिया में। इस दौरान हमारे लोग, इंडिया के लोग बस उम्मीद करते थे, प्रे करते थे कि जल्द से जल्द ये वॉर खत्म हो, ये युद्ध खत्म हो और हमारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी, ठीक है। 1918 के अराउंड वैसे वॉर फिनिश हो जाता है, पर लोगों का यही मानना था कि ये वॉर के साइड इफेक्ट्स हैं, आफ्टर इफेक्ट्स हैं जो चल रहे हैं। तो वॉर का एक माहौल अगर हट जाए तो हम जैसे तैसे इंडिया में एक नए टाइम की तरफ बढ़ सकते हैं। अब इस दौरान हमारे इंडिया में एक न्यू लीडर आते हैं, ठीक है। न्यू लीडर तो ऐसे क्या, मैं आपको बताती हूँ, गांधी जी उस टाइम पे इंडिया में आते हैं, ठीक है। सो गांधी जी के बारे में हम कहते हैं कि Gandhi ji returned to India in 1915। Gandhi ji वापस आए इंडिया में 1915। सो वापस आए का क्या मतलब है, गांधी जी बीच में चले जाते हैं साउथ अफ्रीका, और साउथ अफ्रीका में आप बच्चों को पता होगा, जैसे हमारे यहाँ पे भेदभाव होता था ना कास्ट सिस्टम के बेसिस पे, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंडिया में ही ये भेदभाव चलता था, बाकी कंट्रीज के हिस्ट्री में भी हमने देखा कि ये लोग किसी ना किसी बेसिस पे भेदभाव करते थे। तो साउथ अफ्रीका में क्या होता था, स्किन कलर के बेसिस पे भेदभाव किया जाता था।
तो अगर किसी का कॉम्प्लेक्शन डार्क होता था उनको ब्लैक्स कहा जाता था एंड उनसे उनको बहुत ज्यादा इल ट्रीट किया जाता था। तो उस, उस दौरान गांधी जी वहीं पर थे एंड गांधी जी वहां पे सत्याग्रह का कॉन्सेप्ट प्रैक्टिस करते हैं। सत्याग्रह मतलब क्या होता है मैं अभी आपको समझाऊंगी, पर वो एक कॉन्सेप्ट सीख लेते हैं कि हम लोग अगर कोई हमें परेशान कर रहा है, कोई कुछ गलत कर रहा है, तो हम लोग सत्याग्रह कर सकते हैं। और गांधी जी काफी सक्सेसफुल तरीके से साउथ अफ्रीका के प्रॉब्लम को हैंडल करते हैं, ठीक है। वहां पे काफी हद तक गांधी जी फेमस हो जाते हैं। तो उस दौरान पता है क्या होता था, साउथ अफ्रीका में भी काफी सारे इंडियंस थे और ये इंडियंस इंडिया में अपने रिलेटिव्स को खत लिखा करते थे, लेटर्स लिखा करते थे। और ये लोग अपने लेटर्स में पता है क्या लिखते थे कि हमारे साउथ अफ्रीका में कोई इंडियन आया है, इंडियन का नाम लिखते थे कि गांधी जी आए हैं और गांधी जी बहुत कमाल के इंसान हैं, एकदम हीरो की तरह है, वो यहाँ पे सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं। तो गांधी जी वैसे तो इंडिया 1915 में आते हैं, वापस आते हैं, पर गांधी जी के आने से पहले ही इंडिया में सारे लोग गांधी जी के बारे में बातचीत करने लग जाते हैं कि क्या तुमको पता है, क्या तुमने खत पढ़ा कि गांधी जी नाम के कोई हैं साउथ अफ्रीका में जो कि इंडियन है और साउथ अफ्रीका की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं। तो जब 1915 में गांधी जी आते हैं इंडिया में, एक ऐसा माहौल बन जाता है कि सब लोग डिस्कस कर रहे हैं कि अरे गांधी जी आ रहे हैं वापस, साउथ अफ्रीका में उन्होंने प्रॉब्लम सॉल्व करी थी, अब इंडिया आ रहे हैं, अगर गांधी जी इंडिया में आएंगे तो वो इंडिया की भी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर देंगे। तो 1915 में गांधी जी वापस आते हैं, इंडिया में देखते हैं क्या कुछ चल रहा है और गांधी जी लोगों से कहते हैं कि टेंशन मत लो, यहाँ पे हम लोग सत्याग्रह के कॉन्सेप्ट को फॉलो करेंगे। अब क्या होता है ये सत्याग्रह, ये हम समझ लेते हैं। सत्य वर्ड का मतलब समझते हो? सत्य मतलब ट्रुथ, सच्चाई। तो गांधी जी का मानना था कि अगर आप किसी ऐसे चीज के लिए लड़ रहे हो जो कि आपको लगता है ट्रू है, सही है, ठीक है, और अगर आप किसी ऐसे चीज के लिए लड़ रहे हो जो कि आपको लगता है कि इनजस्टिस है, ठीक है, आपको लग रहा है कि आपके साथ अन्याय हो रहा है, इसीलिए अगर आप लड़ रहे हो, तो ऐसे में जिस भी इंसान से आप लड़ रहे हो उनके साथ मारपीट करने की जरूरत नहीं है। अगर आप उन्हें पीसफुली समझाओगे, शांति से समझाओगे, तो उस इंसान को समझ आ जाएगा, ठीक है। तो सत्याग्रह में गांधी जी क्या कहते हैं कि अगर आप ट्रू चीज के लिए, सही चीज के लिए लड़ रहे हो, अगर आपको लग रहा है आपके साथ अन्याय हो रहा है, तो फिजिकल फोर्स, फिजिकल फोर्स मतलब मारपीट यूज करने की जरूरत नहीं है, आप प्यार से समझाओ, सामने वाले इंसान को समझ आ जाएगा, ठीक है। सो ये गांधी जी का मानना था। और ऐसा नहीं है कि गांधी जी सिर्फ कहते रहते थे कि ऐसा करो वैसा करो और कोई रिजल्ट नहीं आता था, नहीं। Gandhi ji point one South Africa में से ट्राई करके आए थे, साउथ अफ्रीका में सक्सेसफुल रहे थे। पॉइंट टू, गांधी जी इंडिया में भी आके इस चीज को ट्राई करते हैं और काफी सारे एरियाज में सक्सेसफुल रहते हैं। इंडिया में कैसे ट्राई करते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले एक पॉइंट जो कि आप बच्चों को पता होना चाहिए वो ये है कि गांधी जी ऐसा मानते थे कि नॉन वायलेंस, ठीक है, मतलब पीसफुली, शांति से लोगों को समझाना, मारपीट ना करना, ये एक ऐसा फोर्स है, नॉन वायलेंस एक ऐसा फोर्स है जो कि इंडिया में सबको यूनाइट कर सकता है। ठीक है, नॉन वायलेंस के थ्रू हम इंडिया में लोगों के बीच में एकता ला सकते हैं। ये गांधी जी का एक मेन प्रिंसिपल था। और पता है गांधी जी ने अपने इस प्रिंसिपल को पूरे, आप इस चैप्टर में भी देखोगे, जब तक गांधी जी इंडिया में अलग-अलग मूवमेंट्स करते हैं, आप देखोगे गांधी जी इस कॉन्सेप्ट को फुल होल हार्टेडली मानते हैं और फॉलो करते हैं। तो इससे पता है हमें एक और चीज सीखने को मिलती है, history aside, social science aside, हमें ये सीखने को मिलता है कि हमारे लाइफ में भी एक ऐसा प्रिंसिपल जरूर होना चाहिए जो हम पूरे तरीके से फुल डेडिकेशन के साथ माने। ठीक है, कम से कम कोई एक प्रिंसिपल, वो ये हो सकता है कि हार्ड वर्क करो, या फिर ये हो सकता है कि पंक्चुअल रहो। तो कोई भी एक प्रिंसिपल ऐसा लाइफ में जरूर होना चाहिए जिसे हम लोग भी गांधी जी की तरह होल हार्टेडली फॉलो करें। गांधी जी के लिए वो ये था कि कुछ हो जाए वायलेंस नहीं होना चाहिए, मारपीट नहीं होनी चाहिए। चलो सो अब हम आगे बढ़ते हैं और ये देखते हैं कि सत्याग्रह के कॉन्सेप्ट को गांधी जी ने इंडिया में कैसे फॉलो किया। ठीक है, सो इंडिया में गांधी जी आते हैं और आ, 1917 में वो जाते हैं चंपारण बिहार। ठीक है, चंपारण बिहार, ये नाम याद कर लेना बेटा, आपसे क्वेश्चन आएगा आ, कि सबसे पहले सत्याग्रह गांधी जी ने कहाँ करा था, चंपारण बिहार में करा था। तो यहाँ पे चंपारण बिहार में क्या था, यहाँ पे फार्मर्स थे और फार्मर्स प्लांटेशन में फंसे हुए थे। प्लांटेशन मतलब पता है, जब बहुत बड़े एरिया में एक ही सेम ही टाइप के प्लांट को ग्रो किया जाता है उसे हम प्लांटेशन कहते हैं। तो यहाँ पे चंपारण बिहार में जो आ, हमारे फार्मर्स थे वो इस प्लांटेशन सिस्टम से बहुत परेशान थे। ब्रिटिशर्स इस सिस्टम में हमारे फार्मर्स को बहुत परेशान कर रहे थे। तो इस सिस्टम में हमारे जो फार्मर्स हैं वो मदद मांग रहे होते हैं कि हमें इस सिस्टम से हटना है। गांधी जी वहां जाते हैं, वहां के फार्मर्स को सत्याग्रह के बारे में बताते हैं और यहाँ पे सत्याग्रह सक्सेसफुल रहता है। हमारे जो फार्मर्स हैं, ठीक है, वो देखते हैं कि उनके ऊपर जो भी दबाव लग रहा था, ब्रिटिशर्स उनको जो परेशान कर रहे थे इतने टाइम तक, वो करना बंद कर देते हैं। ठीक है, चंपारण बिहार में सत्याग्रह करते हैं गांधी जी और वो सक्सेसफुल रहता है। फिर अब ये बात है 1917 की। ठीक है, 1917 में गांधी जी क्या करते हैं, आप खेड़ा डिस्ट्रिक्ट में जाते हैं। खेड़ा डिस्ट्रिक्ट कहाँ है, गुजरात जाते हैं।
और यहाँ पे क्या चल रहा था, यहाँ पे क्रॉप फेलियर था, जो फार्मर्स थे और जो लोग थे वहां पे, वहां पे क्रॉप फेलियर से परेशान थे। साथ ही साथ एपिडेमिक का टाइम था, जैसे हम लोग कोविड नाइनटीन के टाइम पीरियड में, लॉकडाउन के टाइम पीरियड में कितना परेशान हो गए थे इतने सारे टेक्नोलॉजी के बावजूद। तो सोचो उस टाइम पे एपिडेमिक का क्या मतलब होता होगा। सो, वहां पे लोग एपिडेमिक और क्रॉप फेलियर से परेशान थे और उसी दौरान ब्रिटिशर्स उनके ऊपर आ, क्या करते हैं और दबाव डालते हैं कि हमें टैक्स चाहिए, हमें लेना देना नहीं है कि आप लोग आ, भूख के वजह से आ, मर रहे हो या एपिडेमिक के वजह से परेशान हो, ठीक है। इसी दौरान ब्रिटिशर्स उनके ऊपर दबाव डालते हैं कि हमको टैक्स चाहिए। गांधी जी वहां पे जाते हैं, सत्याग्रह के बारे में बताते हैं और ये लोग सत्याग्रह करते भी हैं और फिर धीरे धीरे ब्रिटिशर्स इनके ऊपर जो भी दबाव डाल रहे थे वो कम कर देते हैं, ठीक है। फिर क्या होता है, 1918 में गांधी जी जाते हैं अहमदाबाद। अहमदाबाद जाने के बाद वहां पर भी एक सत्याग्रह मूवमेंट कराते हैं Gandhi ji. Cotton mill workers, वहां पे कॉटन मिल वर्कर्स थे, ये वर्कर्स भी परेशान थे ब्रिटिशर्स से। गांधी जी उनको सत्याग्रह के बारे में बताते हैं, ये लोग सत्याग्रह करते हैं और ये सक्सेसफुल रहता है। तो इन सारे एग्जाम्पल्स में हमने क्या देखा कि ऐसा नहीं है कि गांधी जी सिर्फ कह रहे हैं कि सत्याग्रह बढ़िया है बढ़िया है, नहीं, गांधी जी एक्चुअली प्रैक्टिस करके भी दिखा रहे हैं। इतने सारे एग्जाम्पल्स हैं कि गांधी जी ने सत्याग्रह किया और वो सक्सेसफुल रहा। ओके, चलो अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा दी राउलेट एक्ट, ठीक है। राउलेट एक्ट के बारे में थोड़ा सा हम समझते हैं। सो राउलेट एक्ट क्या था? ये एक एक्ट था, ये एक कानून था, आप ऐसे मानो कि एक कानून था जो कि इंडिया में ब्रिटिशर्स बनाते हैं और हमको बिल्कुल पसंद नहीं आता, ठीक है। ये एक ऐसा कानून था जो हम इंडियंस के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं था, पर ब्रिटिशर्स ऑब्वियसली उनके लिए तो अच्छा होगा अगर हमारे लिए अच्छा नहीं था। सो ब्रिटिशर्स ये कानून बनाते हैं और वो इंडिया में फॉलो करवाने की कोशिश करते हैं। सो, गांधी जी क्या सोचते हैं कि इतने सारे सत्याग्रह करे हैं, राउलेट एक्ट के खिलाफ भी एक सत्याग्रह करते हैं, राउलेट एक्ट को हटाएंगे, ठीक है। सो इतने टाइम से सक्सेसफुल रह रहे हैं गांधी जी। गांधी जी ने सोचा कि राउलेट एक्ट के खिलाफ भी अब हम एक सत्याग्रह करते हैं। और ये पूरी कहानी अब आप जो आप सुनोगे आगे, ये 1919 में चल रहा है, ठीक है। सो 1919 की बात है, गांधी जी राउलेट एक्ट के खिलाफ एक सत्याग्रह निकालते हैं। अब इसमें सोचने वाली बात यह है कि ऐसा क्या था राउलेट एक्ट में कि पूरी इंडिया इस कानून से, इस एक्ट से परेशान थी, ठीक है। पॉइंट वन, जैसे ही हमें सुनने में आया ना कि राउलेट एक्ट जैसा कोई कानून बनने वाला है, हमने तभी कहना स्टार्ट कर दिया था कि नहीं, ये कानून इंडिया में नहीं बनना चाहिए। पर ब्रिटिशर्स जल्दबाजी में इस कानून को निकाल देते हैं कि इससे पहले कि इंडिया के लोग बहुत बड़ा कोई दंगा करें, जल्दी जल्दी इसे पास कर देते हैं। तो ये पॉइंट वन बिना हमारी परमिशन लिए जल्दबाजी में बनाया जाता है। पॉइंट टू, इस कानून में ब्रिटिशर्स के हाथ में बहुत ज्यादा पावर्स थी। सो ब्रिटिशर्स इस कानून में इस कानून में ब्रिटिशर्स को ये पावर मिल गई थी कि ब्रिटिशर्स हमें जब मर्जी आसानी से जेल में डाल सकते हैं, ठीक है। तो उन्हें किसी पॉलिटिकल लीडर के ऊपर शक हुआ कि ये इंसान हमारे लिए सही नहीं है, जल्दी से उसे जेल में डाल दिया। तो इस कानून में कहा जाता था कि विदाउट ट्रायल टू इयर्स तक आप लोग पॉलिटिकल प्रिजनर्स को रख सकते हो, ठीक है। विदाउट ट्रायल का क्या मतलब है? नॉर्मली अगर आपको किसी को दो साल जेल में डालना है तो ट्रायल होगा, उस इंसान को कोर्ट में ले जाया जाएगा, जज उस इंसान की कहानी सुनेंगे और जज डिसाइड करेंगे कि इस इंसान को क्या पनिशमेंट मिलना है। पर राउलेट एक्ट में कहा गया कि नहीं, अगर ब्रिटिशर्स को किसी पॉलिटिकल लीडर के ऊपर शक है तो उनको डायरेक्टली दो साल तक जेल में डाल सकते हैं, कोई ट्रायल नहीं होगा। तो इनडायरेक्टली इस कानून का क्या मतलब है कि ब्रिटिशर्स जिस मर्जी इंसान को विदाउट ट्रायल जेल में डाल सकते हैं। सो, इसीलिए राउलेट एक्ट हमें पसंद नहीं था। मेन राउलेट एक्ट का कोर ये था कि वो जिन मर्जी लोगों को, इंडिया के लोगों को पकड़ के जेल में डाल सकते थे। और क्या था राउलेट एक्ट में? देखो, पुलिस को अगर कहीं पे सर्च करना हो ना, किसी के घर के अंदर या ऑफिस के अंदर जाके कुछ सर्च करना हो पुलिस को, तो पुलिस को वारंट की जरूरत पड़ती है। वारंट मतलब आप ऐसे मानो एक परमिशन की जरूरत पड़ती है किसी भी घर या ऑफिस के अंदर जाके कुछ भी सर्च करना है तो। पर राउलेट एक्ट में कह दिया गया कि नहीं, पुलिस को जहां पर भी शक है पुलिस वहां डायरेक्टली जा सकती है, पुलिस को वारंट की जरूरत नहीं है। मतलब राउलेट एक्ट में पुलिस को और स्ट्रांग बना दिया, ऐसा कहा कि पुलिस को जो सही लगे पुलिस कर सकती है without permission. Next, press. Press मतलब मीडिया। मीडिया के फ्रीडम को कम कर दिया गया। नॉर्मली मीडिया वालों का क्या काम होता है, उनको अगर लगे कि ब्रिटिशर्स कुछ गलत कर रहे हैं तो वो उस चीज को रिपोर्ट कर सकते हैं, है ना, अपने न्यूज़पेपर में डाल सकते हैं, चैनल्स में डाल सकते हैं। पर राउलेट एक्ट में कहा गया कि नहीं, जो मीडिया के लोग हैं वो लोग अपनी मनमर्जी नहीं चला सकते, हम उनके फ्रीडम को भी रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं। तो अब हमें पता चल गया कि राउलेट एक्ट इंडिया के लिए बहुत ही एक बेकार कानून था। सो, गांधी जी क्या करते हैं, गांधी जी कहते हैं कि कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग नॉन वायलेंट तरीके से बिना लड़ाई झगड़ा करे इस कानून के खिलाफ अपने वॉइस को रेस करेंगे। मतलब गांधी जी क्या कहते हैं, हम सत्याग्रह करेंगे। और सिक्स अप्रैल को गांधी जी क्या करते हैं, सो, ये प्लान करते हैं कि हम एक हड़ताल करते हैं। हड़ताल मतलब एक स्ट्राइक करते हैं जिसके थ्रू हम राउलट एक्ट के खिलाफ अपने वॉइस को रेज करेंगे। सिक्स अप्रैल मतलब मैंने आपको बताया 1919 की सारी कहानी चल रही है ये। सो, इस दौरान अलग-अलग सिटीज में रैलीज होती हैं, अलग-अलग सिटी में लोग स्ट्राइक करना स्टार्ट कर देते हैं। रेलवे वर्कर्स जो हैं वो अपना काम छोड़ के स्ट्राइक पे बैठ जाते हैं, शॉप्स जो भी हैं वो अपना काम बंद कर देते हैं, ठीक है। तो जब ये सब होने लग जाता है अब ब्रिटिशर्स डर जाते हैं, ठीक है। ब्रिटिशर्स डर जाते हैं कि ये तो पूरे इंडिया के लोग अचानक से हमारे खिलाफ स्ट्राइक कर रहे हैं, शॉप्स बंद कर रहे हैं, रैलीज कर रहे हैं, तो अब ब्रिटिशर्स थोड़े से नर्वस हो गए हैं कि कुछ तो चल रहा है इंडिया में। अब ब्रिटिशर्स को क्या डर था कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो इंडियंस क्या करेंगे, रेलवे के नेटवर्क को बंद कर देंगे, टेलीग्राफ के नेटवर्क को बंद कर देंगे, और अगर वो बंद कर दिया ब्रिटिशर्स अपने कंट्री के साथ कोई लिंक नहीं रख पाएंगे। सो ब्रिटिशर्स क्या सोचते हैं कि इससे पहले इंडिया के लोग अपने सत्याग्रह में और आगे बढ़े, हम लोग कुछ ना कुछ स्ट्रिक्ट एक्शन लेते हैं। तो ब्रिटिशर्स क्या करते हैं, ब्रिटिशर्स एक एक करके लोकल लीडर्स को पकड़ना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। सारे जो लोकल लीडर्स थे उनको पकड़ना स्टार्ट कर देते हैं ब्रिटिशर्स, क्योंकि देखो अगर कहीं पे लीडर को पकड़ लिया जाए तो फॉलोअर्स जल्दी चुप हो जाते हैं, है ना। तो लीडर्स को पकड़ने की कोशिश करते हैं। इसी दौरान ब्रिटिशर्स गांधी जी से कहते हैं कि आप दिल्ली नहीं जा सकते। सो दिल्ली में जो स्ट्राइक है बहुत बड़े लेवल पे चल रहा था, उनसे कहा कि आप वहां नहीं जा सकते, गांधी जी को वहां जाने से मना कर दिया। टेंथ अप्रैल को ये लोग क्या करते हैं, हम लोग पीसफुली स्ट्राइक कर रहे होते हैं, पर ये लोग ब्रिटिशर्स हमारे ऊपर फायरिंग कर देते हैं, ठीक है। ये टेंथ अप्रैल की बात है। टेंथ अप्रैल पुलिस हमारे ऊपर फायरिंग कर देती है, जबकि हम लोग शांति से अपने स्ट्राइक कर रहे थे राउलट एक्ट के खिलाफ। अब जब ये होता है, जब हमारे साथ ऐसा होता है कि हम लोग शांति से स्ट्राइक कर रहे थे, हमारे ऊपर गोलियां चला दी, हम लोग गुस्सा हो जाते हैं, हम लोग भी वायलेंस पर उतर आते हैं, ठीक है। अब ऐसे में क्या होता है, अब वायलेंस स्टार्ट हो गया, ठीक है। पंजाब एरिया में बहुत ज्यादा वायलेंस चल रहा है। अब इस दौरान मार्शल लॉ को इम्पोज कर दिया जाता है। मार्शल लॉ समझते हो? अगर मैं कहूं कि एक एरिया में मार्शल लॉ लग गया, मतलब वहां पे मिलिट्री संभाल रही है सब कुछ। अब उस एरिया में लोगों के पास नॉर्मली जो हक होने चाहिए वो सारे हक हट गए हैं, अब वहां पे मिलिट्री संभालेगी सब कुछ, मार्शल लॉ लग गया। सो, अब क्या होता है, ब्रिटिशर्स मार्शल लॉ लगा देते हैं और जनरल डायर, एक जनरल का नाम होता है, उस जनरल से कहते हैं कि आप संभालो अब इस एरिया को।
अब हम आते हैं थर्टींथ अप्रैल की बात करते हैं, ठीक है। थर्टींथ अप्रैल काफी सारे बच्चों को पता होगा मैं क्या बताने वाली हूँ, नहीं पता कोई बात नहीं, अभी सुन लेते हैं। सो थर्टींथ अप्रैल 1919 की बात है। इस डेट पे क्या होता है, जलियांवाला बाग इंसिडेंट या फिर जलियांवाला बाग मैसेकर कहा जाता है इसे। सो जलियांवाला बाग मैसेकर में हुआ क्या था, जलियांवाला बाग एक जगह है अमृतसर में, वहां पे हम लोग आ, शांति से बैठ के राउलट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह कर रहे थे, ठीक है, एकदम शांति से बैठे हुए थे। और उस दिन ना एक फेस्टिवल बैसाखी का टाइम था, तो उस पार्क में जलियांवाला बाग में कुछ लोग आराम से बैसाखी मनाने के लिए आ रखे थे। तो जनरल डायर क्या करते हैं, अपने ब्रिटिशर्स को ऑर्डर करते हैं कि यहाँ पे इस पार्क में जो भी एग्जिट्स हैं उन एग्जिट्स को सील कर दो, बंद कर दो, और अंदर जो भी लोग होते हैं उन लोगों के ऊपर जनरल डायर ओपन फायरिंग करा देते हैं, ठीक है, ओपन फायरिंग करते हैं, बहुत सारे इंडियंस की डेथ हो जाती है। बाद में जब जनरल डायर से पूछा जाता है कि आपने ऐसा क्यों करा, आपने इतने सारे लोगों के ऊपर ओपन फायरिंग क्यों कर दी, तो पता है जनरल डायर क्या जवाब देते हैं कि मैंने ये इसीलिए करा ताकि इंडियंस के दिमाग में एक डर बैठ जाए कि अगली बार जब हम कानून निकालें तो हमारे खिलाफ नहीं बोलना है। तो इस चक्कर में ब्रिटिशर्स हमारे ऊपर ओपन फायरिंग करते हैं हमारे दिमाग में एक डर बैठाने के लिए। पर जलियांवाला बाग का कुछ ऑपोजिट इंपैक्ट था हमारे ऊपर, ठीक है। डर तो बैठता ही है, पर उसके आगे पता है क्या होता है, इंडियंस को एक चीज रियलाइज हो जाती है। इससे पहले भी जलियांवाला बाग मैसेकर से पहले भी हमें पता था कि ब्रिटिशर्स बेकार लोग हैं, पर जलियांवाला बाग के बाद हमें एक श्योरिटी मिल जाती है कि नहीं, ब्रिटिशर्स तो ऐसे लोग हैं जो बिना सोचे समझे हमारे ऊपर गोलियां तक चला देंगे, ठीक है। तो ये जलियांवाला बाग का इम्पैक्ट था। इसके बाद हम और सीरियस हो जाते हैं कि ब्रिटिशर्स को इंडिया के बाहर करना है। तो ये बेटा जलियांवाला बाग मैसेकर का साइट है। आप अगर अब भी जाओगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये एक पार्क है। यहाँ पे आपको जो भी व्हाइट बॉक्सेस दिख रहे हैं ना, व्हाइट बॉक्सेस के अंदर बुलेट मार्क्स हैं। तो ब्रिटिशर्स ने ओपन फायरिंग करी थी हमारे ऊपर, तो जो बुलेट्स वॉल वगैरह पे लगे उन बुलेट्स के मार्क अब भी हैं वहां पे। तो आप में से काफी लोग गए भी होंगे, जो नहीं गए उनके लिए मैं ये फोटो ले आई। तो कुछ इस तरीके का वो साइट आज के डेट में दिखता है। चलो, तो अब क्या होता है, जैसे ही जलियांवाला बाग मैसेकर के बारे में हम लोगों को पता लगने लगता है, काफी सारी स्ट्राइक्स होती हैं इंडिया में। इंडिया के लोग बहुत गुस्सा हो जाते हैं कि ऐसे कैसे ब्रिटिशर्स ने ओपन फायरिंग कर दी हमारे ऊपर। तो हम लोग बहुत गुस्सा हो जाते हैं और हम लोग स्ट्राइक करना स्टार्ट कर देते हैं, गवर्नमेंट की बिल्डिंग्स को तोड़ना स्टार्ट कर देते हैं, पुलिस ऑफिसर्स को पकड़ के मारना पीटना, ये सब हम शुरू कर देते हैं। अब अगर हम मारपीट करेंगे तो ब्रिटिशर्स भी हमारे ऊपर मारपीट करते हैं।
इस दौरान पता है क्या होता था, ब्रिटिशर को अगर कोई सत्या सत्याग्रही मिल जाता था, कोई ऐसा इंसान जो सत्याग्रह कर रहा है, तो उस इंसान के साथ बहुत गंदी ट्रीटमेंट होती थी। उनको जबरदस्ती ऐसे डराया जाता था, ब्रिटिशर्स उनको डराते थे कि तुम हमें देख के सल्यूट करो। काफी एरियाज में क्या होता था, ये उस टाइम की एक एक्चुअल इमेज है, ब्लैक एंड व्हाइट है, आपको हो सकता है क्लियरली ना दिख रही हो, मैं समझा देती हूँ क्या हो रहा है। यहाँ पे ब्रिटिश ऑफिसर्स खड़े हैं और यहाँ पे ये जबरदस्ती हमारे एक इंडियन को कह रहे हैं कि तुम नीचे लेटो और रेंगो, यहाँ पे जमीन में ऐसे रेंग के चलो। तो इस तरीके से हम लोगों को परेशान किया जाता था। हमारे एरिया में काफी सारे इंडिया के एरिया में, पंजाब के एरियाज में बॉम्बिंग भी उस टाइम पे होनी स्टार्ट हो गई थी। ठीक है, तो अब क्या हो रहा है, गांधी जी ने तो पीसफुल स्ट्राइक करने के लिए कहा था, गांधी जी ने तो राउलेट एक्ट के खिलाफ सत्याग्रह करने को कहा था, पर गांधी जी क्या देखते हैं कि यहाँ पे तो वायलेंस हो रहा है, मारपीट हो रही है। तो गांधी जी ऐसे में क्या कहते हैं, गांधी जी लोगों से कहते हैं कि बस बहुत हो गया, मूवमेंट बंद करो, हम राउलेट एक्ट के खिलाफ अब सत्याग्रह नहीं कर रहे। और इस इंसिडेंट को याद रखना बेटा, अभी ऐसा पहली बार हुआ है चैप्टर में कि हम देख रहे हैं कि गांधी जी ने वायलेंस के वजह से मूवमेंट को बंद कर दिया। अभी यही चीज हम बार-बार थोड़ा देखेंगे चैप्टर में कि मूवमेंट हम लोग स्टार्ट करते हैं, पर गांधी जी बार-बार कहते हैं ला-, आ, कि वायलेंस नहीं करनी है, लड़ाई नहीं होनी चाहिए, पर लोग वायलेंस करते हैं, गांधी जी को अच्छा नहीं लगता, गांधी जी मूवमेंट बंद करा देते हैं। ठीक है, तो ये पहली बार अभी हुआ है कि राउलेट सत्याग्रह में बहुत ज्यादा वायलेंस हो गया और गांधी जी ने मूवमेंट को बंद करा दिया। ओके, चलो, सो अब हम काफी सारे टॉपिक्स को डिस्कस कर चुके हैं, आगे और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को डिस्कस करना है वैसे, पर आगे बढ़ने से पहले हम एक छोटा सा क्विज कर लेते हैं। ओके, चलो तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आप बच्चों का, in which of the following places Mahatma Gandhi ji organise satyagraha for the first time in India? Option A Champaran, option B Ahmedabad, option C Kheda या फिर ऑप्शन डी डांडी। थोड़ा सा टाइम दे रही हूं मैं आप बच्चों को, सोच लो। गांधी जी ने सबसे पहले सत्याग्रह इनमें से कौन से एरिया में ऑर्गेनाइज कराया था? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ठीक है, यहां तक आपने आंसर कर लिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। When did the Jallianwala Bagh incident take place? Jallianwala Bagh massacre, Jallianwala Bagh incident जिसके बारे में हमने इन डिटेल पढ़ा, वो इंसिडेंट किस डेट में हुआ था? Option A thirteenth April, option B fifteenth August, option C twenty seventh October या फिर ऑप्शन डी टेंथ मार्च। ठीक है, थोड़ा सा टाइम दे रही हूँ, सोच लो आप लोग, कमेंट सेक्शन में बता दो कौन सा आंसर आपको राइट लग रहा है।
आंसर कर दिया सारे बच्चों ने। जल्दी से हम अब इन दो क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है, हमें पता है कि गांधी जी ने इंडिया में आने के बाद सत्याग्रह के कॉन्सेप्ट को ट्राई करा और वो सक्सेसफुल भी रहे। सबसे पहले उन्होंने बेटा चंपारण बिहार में लोगों की हेल्प करी थी सत्याग्रह के थ्रू, है ना, हमने अभी जस्ट अभी डिस्कस करा है। सो राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। जलियांवाला बाग इंसिडेंट जो है, मैसेकर जो है, जिसमें ओपन फायरिंग जनरल डायर ने कर दी थी हम इंडियंस के ऊपर, ये थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल 1919 की कहानी है। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। ये आप बच्चों का क्विज था, अब आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा कि कितना क्या कुछ आपको समझ आया है, ठीक है, कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो हम लोग कहाँ पे चल रहे थे, राउलट सत्याग्रह के बारे में हमने पढ़ा और हमें ये पढ़ के समझ आया कि राउलट सत्याग्रह में हमने शांति से सत्याग्रह तो किया, पर ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर वायलेंस स्टार्ट कर दिया एंड उसके बाद वायलेंस और बढ़ जाता है, गांधी जी सत्याग्रह को बंद करा देते हैं। सत्याग्रह बंद कराने के बाद हमारे गांधी जी सोचते हैं कि राउलट सत्याग्रह में एक कमी रह गई, इंडिया में यूनिटी हल्की सी कम थी, ठीक है। गांधी जी सोचते हैं कि इंडिया में हिंदूज एंड मुस्लिम, अगर हिंदूज और मुस्लिम के बीच में जैसे तैसे एकता को हम बढ़ा पाए तो फिर इंडिया के सारे मूवमेंट सक्सेसफुल रहेंगे, ठीक है। सो ये गांधी जी का प्लान था कि हमें जैसे तैसे इंडिया में हिंदूज एंड मुस्लिम्स को यूनाइट करना है, तभी कुछ आगे हो पाएगा, ठीक है। तो हम अब ये समझते हैं कि हिंदूज एंड मुस्लिम्स को यूनाइट करने के लिए क्या किया गया था। इसके लिए आपको थोड़ा सा और पीछे टाइम में थोड़ा इमेजिन करना पड़ेगा कि हम लोग वर्ल्ड वॉर वन के टाइम की कहानी को समझ रहे हैं। तो वर्ल्ड वॉर वन में पता है क्या होता है बेटा, टर्की की हार हो जाती है, ठीक है। टर्की, ठीक है, आज के एरिया में जो टर्की एरिया है तो उस टर्की के लोगों की हार हो जाती है वर्ल्ड वॉर वन में। एंड टर्की में ना एक राजा होते हैं, ठीक है, एंड वो जो राजा होते हैं जैसे ही उनकी हार होती है उनके ऊपर हार्श ट्रीटीज लगा दिए जाते हैं, ठीक है। यही सेम चीज हम जर्मनी के साथ भी देखते हैं कि जब जर्मनी के लोग वर्ल्ड वॉर वन में हार जाते हैं उनको बहुत ज्यादा इंसल्ट किया जाता है, उनके ऊपर हद से ज्यादा पनिशमेंट लगा दी जाती है। टर्की के साथ भी ऐसा होता है, ये लोग हार गए वॉर में तो यहाँ पे इनके ऊपर बहुत ज्यादा पनिशमेंट्स लगाई जा रही हैं। अब टर्की में ना खलीफा होते हैं, ठीक है। खलीफा का क्या मतलब है, जो मुस्लिम्स के रिलीजियस हेड हैं उनका नाम खलीफा, उनको खलीफा कहते हैं, ठीक है, उनको खलीफा कहते हैं। तो खलीफा के पावर्स को आप कम करने लगे हैं क्योंकि टर्की की हार हो गई वर्ल्ड वॉर वन में। अब जैसे ही खलीफा के पावर्स को कम किया जा रहा है, पूरे वर्ल्ड में जितने मुस्लिम्स हैं उनको बुरा लग रहा है, ठीक है, क्योंकि खलीफा सिर्फ टर्की में ही नहीं पूरे मुस्लिम के रिलीजियस हेड हैं, ठीक है, रिलीजियस हेड को खलीफा कहा जाता है।
सो, जब खलीफा के पावर्स को कम किया जा रहा था, हमारे इंडिया में जो मुस्लिम्स थे उनको भी बुरा लग जाता है कि नहीं, ये जो टर्की के साथ हो रहा है, जो हमारे स्पिरिचुअल हेड, स्पिरिचुअल हेड को खलीफा कहा जाता है, जो हमारे स्पिरिचुअल रिलीजियस हेड हैं, उनके पावर्स को कम किया जा रहा है, ये हमारे इंडिया के मुस्लिम्स को भी अच्छा नहीं लगता। ठीक है, तो क्या होता है, हम लोग इंडिया में एक खिलाफत कमेटी बनाते हैं, एक खिलाफत कमेटी बनाई जाती है बॉम्बे में। ये बात है मार्च 1919 की, मैंने आपको बताया था अभी 1919 की ही सारी कहानी चल रही है। तो एक दो यंग मुस्लिम लीडर्स होते हैं जो कि खिलाफत कमेटी बनाते हैं और खिलाफत इशू मतलब इस चीज के लिए लड़ रहे होते हैं कि खलीफा के पावर्स को, फंक्शंस को फिर से लौटाओ, खलीफा को फिर से स्ट्रॉन्ग बनाओ। तो ये होते हैं बेटा आपके मोहम्मद अली और शौकत अली। ठीक है, मोहम्मद अली और शौकत अली दो मुस्लिम लीडर्स होते हैं जो कि खिलाफत इशू के लिए लड़ रहे होते हैं। इन्हीं को साथ में अली ब्रदर्स भी कहा जाता है। ठीक है, तो अली ब्रदर्स देख के ऐसे डरना नहीं आ, कि अली ब्रदर्स कौन है, मोहम्मद अली और शौकत अली को ही अली ब्रदर्स कहा जाता है। और ये उन्हीं दो भाइयों की इमेज मैंने यहाँ पे डाल रखी है ताकि आप बच्चों को थोड़ा और अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक है, अब गांधी जी क्या सोचते हैं कि इंडिया में अगर हम खलीफा के इशू को, खलीफा वाले प्रॉब्लम को साथ में ब्रिटिशर्स को भगाओ वाले इशू को और खलीफा के इशू को साथ में अगर हम लेके चलें तो मुस्लिम्स और हिंदू के बीच में जो एकता है वो बढ़ सकती है। तो गांधी जी अब बोलते हैं कि हम लोग ब्रिटिशर्स के खिलाफ तो लड़ेंगे ही, साथ ही साथ हम ब्रिटिशर्स से ये भी कहेंगे कि जो खलीफा वाला इशू चल रहा है उस इशू को सॉल्व करो। तो अगर हम दोनों इशू को साथ में लेके चलेंगे तो क्या होगा, मुस्लिम्स भी साथ में चलेंगे, हिंदू भी साथ में चलेंगे। हिंदू एंड मुस्लिम्स के बीच में जो यूनिटी है, जो एकता है, वो धीरे धीरे बढ़ने लगेगी। तो गांधी जी क्या करते हैं, एक कांग्रेस का ना एक सेशन होता है, एक मीटिंग होती है कैलकाटा में, ठीक है, सितंबर 1920 की बात है ये। 1920 में कैलकाटा सेशन में गांधी जी सबको मना लेते हैं कि हम लोग क्या करते हैं, खिलाफत मूवमेंट को अपने मिशन के साथ जोड़ लेते हैं ताकि हिंदूज और मुस्लिम एकता के साथ काम करें। और यहाँ पे अब धीरे-धीरे बात होने लगती है कि हम लोग नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को भी स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो अभी मेनली क्या चल रहा है, हिंदूज एंड मुस्लिम्स की एकता बढ़ाने के लिए हमने खिलाफत मूवमेंट और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को मर्ज कर दिया है, जोड़ दिया है। अब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का क्या मतलब होता है?
ठीक है। अच्छा, इंग्लिश में हम कहते हैं ना कोऑपरेट कर लो थोड़ा सा, है ना, या फिर ये इंसान कोऑपरेटिव नहीं है। तो इस वर्ड का मतलब क्या होता है? कोऑपरेट करना मतलब किसी के साथ मिलजुल के उसकी बात मान के चलना, इसे हम कोऑपरेशन कहते हैं। नॉन कोऑपरेशन मतलब किसी की बात ना सुनना, कोई कुछ कह रहा है तो उसे मना कर दो कि नहीं मुझे ये चीज नहीं करनी, इसे हम नॉन कोऑपरेशन कहते हैं। तो गांधी जी की एक बहुत ही फेमस बुक है बेटा, हिंद स्वराज कहते हैं उस बुक को, ठीक है। ये नाम याद रख लेना, क्वेश्चन आ जाता है ये बुक किसने लिखी थी, गांधी जी ने लिखी थी। इस बुक में हमारे गांधी जी ने कहा था कि ब्रिटिशर्स इतने सालों से इंडिया के ऊपर कब्जा कैसे करे हुए हैं। उन्होंने कब्जा इसीलिए कर रखा है क्योंकि हम लोगों ने वो अलाउ कर दिया, हम लोग ब्रिटिशर्स के साथ कॉपरेट कर रहे हैं, इसीलिए ब्रिटिशर्स अपना रूल चला पा रहे हैं। जिस दिन हम ब्रिटिशर्स को मना कर देंगे कि नहीं हम आपकी बात नहीं सुनेंगे, उस दिन ब्रिटिशर्स कमजोर पड़ जाएंगे इंडिया में। ये गांधी जी का मानना था। तो गांधी जी जैसे ही हम लोगों से कहते हैं, हम लोग नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को स्टार्ट कर देते हैं, हम लोग ब्रिटिशर्स की बात मानना, उनके साथ कोऑपरेट करना बंद कर देते हैं। इसी दौरान हम लोग क्या करते हैं, ब्रिटिशर्स अगर हमें कोई अवार्ड देते थे, नाइटहुड, कोई भी टाइटल देते थे, हम ब्रिटिशर्स को वापस कर देते थे कि हमें आपका अवार्ड नहीं चाहिए, हम आपके साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे। हम बॉयकॉट करने लगे अलग-अलग सर्विसेज को। बॉयकॉट करना मतलब अगेन मना कर देना कि हमें इस सर्विस का पार्ट ही नहीं बनना, ठीक है। आर्मी, पुलिस, कोर्ट, ठीक है, लॉयर्स अपनी जॉब छोड़ रहे थे, कोर्ट्स में जो लोग काम करते हैं, लॉयर्स थे, आर्मी मैन जो थे, सब लोग अपनी जॉब को छोड़ रहे थे। जो स्कूल गोइंग किड्स थे, ठीक है, मतलब आप जैसे जो बच्चे थे उस टाइम पे, उन्होंने मना कर दिया कि नहीं हम लोग स्कूल नहीं जाएंगे क्योंकि ब्रिटिशर्स हमारे स्कूल को चला रहे हैं, हम उनके साथ कॉपरेट नहीं करना चाहते, तो हम लोग स्कूल नहीं जाएंगे, ठीक है। सिमिलरली उस, उस टाइम स्कूल में काफी सारे टीचर्स अपने जॉब को छोड़ना स्टार्ट कर देती हैं, ठीक है। हम फॉरेन गुड्स, ब्रिटिशर्स के सामान को यूज करना बंद कर देते हैं, उनके सामान को हम लोग पकड़ के एक, एक ग्रुप बना के उनके सामान का जला देते थे, उनके सामान को उनके सामने ही, ये दिखाने के लिए कि हम आपका सामान यूज नहीं करेंगे, ठीक है। इस दौरान गांधी जी और आ, शौकत अली इंडिया में इधर उधर घूमते थे, लोगों को बताते थे कि हमें कैसे ब्रिटिशर्स के खिलाफ उठने की जरूरत है, और खलीफा के इशू को भी सबको समझाते थे, ठीक है। अब पता है कांग्रेस में कुछ लोग ऐसे थे जो कह रहे थे कि हमें इतनी लड़ाई झगड़ा करने की जरूरत नहीं है, ब्रिटिशर्स से पंगे लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्यों? उस टाइम ना बेटा काउंसिल इलेक्शन का टाइम था, ठीक है, काउंसिल में इलेक्शन का टाइम था। तो कुछ इंडियंस ऐसे थे जो मानते थे कि हमें ब्रिटिशर्स से भिड़ने की जरूरत नहीं है, हम इलेक्शन में पार्ट लेते हैं, ज्यादा से ज्यादा अगर इंडियंस इलेक्शन में जीत जाएंगे तो हम सिस्टम को अंदर से बदल पाएंगे।
है ना। तो इस दौरान काफी सारे इंडियंस कह रहे थे कि नॉन कोऑपरेशन, खिलाफत मूवमेंट ये सब मत करो, सीधा सीधा इलेक्शन में पार्ट लो, इलेक्शन में ज्यादा से ज्यादा इंडियंस को जिताओ और फिर सिस्टम को हम अंदर से बदलेंगे। तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कि गांधी जी और कांग्रेस के खिलाफ थे, जिन्होंने ये कहना स्टार्ट करा कि नहीं, हम लोग तो इलेक्शन में पार्ट लेंगे, नॉन कोऑपरेशन को हम नहीं मानेंगे, ठीक है। फाइनली कांग्रेस का एक और सेशन होता है, ये नागपुर में होता है, दिसंबर 1920 की बात है, ठीक है। और इसमें हम कांग्रेस के लोग डिसाइड करते हैं कि चलो कोई बात नहीं, नॉन कोऑपरेशन को स्टार्ट कर देते हैं। तो फाइनली नागपुर के सेशन में 1920 में डिसाइड किया जाता है कि कोऑपरेशन मूवमेंट को स्टार्ट कर देते हैं। काउंसिल इलेक्शन बाद में देखेंगे। जैसे ही नागपुर में ये डिसीजन लिया जाता है, इस टाइप की चीजें हम उस टाइम पे आ, सड़कों पे देख सकते थे। तो आपको दिख रहा होगा कि लोग फॉरेनर्स के कपड़ों को वगैरह जलाते रहते थे और इंडियन सिंबल्स को प्रमोट कर रहे हैं, जैसे कि आ, आपका स्पिनिंग व्हील हो गया, चरखा हो गया, इन सारे इमेजेस को प्रमोट किया जाता था, ठीक है। चलो, सो अब आप बच्चों को यहाँ तक ये समझना है कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट सबके लिए अलग-अलग था। कुछ लोग सपोर्ट कर रहे थे इस मूवमेंट को, कुछ लोग कह रहे थे कि नहीं, हम लोग इस मूवमेंट को सपोर्ट नहीं करते। तो सबके लिए नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का मतलब अलग था। Different strands within the movement, मतलब इस मूवमेंट का मतलब हर एक इंसान के लिए अलग था, ठीक है। चलो, तो आज हम लोग इतना ही समझेंगे। हमने काफी सारे इश्यूज को कवर कर लिया है। आपके फ्यूचर क्लासेस में हम लोग यहाँ से कंटिन्यू करेंगे कि कैसे अलग-अलग एरियाज में हम देखते हैं कि अलग-अलग लोगों के लिए नॉन कोऑपरेशन का मतलब अलग था। पर उससे पहले हमने जहां तक भी आज के क्लास में पढ़ लिया है, उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में प्रैक्टिस करेंगे। तो नीडलेस टू से बहुत ही सुपर इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे उस क्लास में। सो नेक्स्ट क्लास में सारे बच्चे टाइम से पहुंच जाना, एकदम लाइव हम लोग सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। चलो, so that's it for today. मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care and thank you.